हे एवरीवन, आज के जो वीडियो है इसमें मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि किस तरीके से आप वेट नहीं कर पाते अपने विश के लिए, तो आपको उस वक्त क्या करना चाहिए। हम सभी के मन में ये डाउट आता है कि मेरी विश कब पूरी होगी, आखिर वो क्यों नहीं पूरी हो रही है। तो ये सारी जो फीलिंग्स है ये क्या है और हमें उस वक्त क्या करना चाहिए, इसके बारे में हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि वीडियो के लास्ट में एक बहुत ही अच्छा सरप्राइज है आपके लिए, तो वीडियो उसे ज़रूर देखना। और अभी मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि आप लोगों के लिए रिलेशनशिप की मैंने गाइड तैयार कर दी है, जिसे तैयार करने में मुझे पूरे तीन साल लगे हैं, क्योंकि जितने ज़्यादा मैं लोगों की काउंसलिंग लेती थी उतने नए नए तरीके के प्रॉब्लम्स और लोगों की सोच का पता चलता था। वो सब ऐड करते हुए बहुत ही सोच समझ के, बहुत ही मेहनत से मैंने ये बुक तैयार की है। ये एक गाइड है बेसिकली। जैसा आप लोग मुझे बताते हो, आप बहुत ज़्यादा लाख रुपए, पता नहीं कितने कितने पैसे, सात लाख आठ लाख खर्च करते हो, उसके बाद एक कोर्स करते हो और फिर भी आप चीज़ों को मैनिफेस्ट नहीं कर पाते। इसी चीज़ से आपको बचाने के लिए मैंने ये रिलेशनशिप की गाइड तैयार की है। इससे बाहर, इस गाइड से बाहर आपका एक भी डाउट नहीं जाएगा। और मैं आपसे कह रही हूँ, अगर ये गाइड को आप अच्छे से फॉलो करते हो, दिल से फॉलो करते हो और ट्रस्ट के साथ फॉलो करते हो, तो आप अपने रिलेशनशिप को बहुत ही आसानी से मैनिफेस्ट कर लोगे। इसकी पिक्चर मैंने यूट्यूब के कम्युनिटी टैब में पोस्ट की थी, आप एक बार ज़रूर देखना। और इसकी प्राइस मैंने आपके पिज़्ज़ा से भी कम प्राइस में रखी है। जो आप केक लेते हो, चीपेस्ट केक, उससे भी कम प्राइस में रखी है। और ये भी मैंने कुछ सोच समझ के रखा है, तो आप एक बार देखना और ज़रूर लेना। तो अब मैं अपने टॉपिक पे आती हूँ कि मैं क्या आपको बताना चाह रही थी। मान लो अगर आप कुछ मैनिफेस्ट कर रहे हो और आपको वो चीज़ नहीं मिल रही है, एग्जाम्पल के लिए आप जॉब मैनिफेस्ट करना चाहते हो, आप सब कुछ कर रहे हो लेकिन फिर भी वो चीज़ नहीं मिल रही है, तो याद रखना आप जो इम्पेशंस हो रहे हो, पहली चीज़ तो वो आपका रेजिस्टेंस है। आप रेजिस्टेंस क्रिएट कर रहे हो और कुछ भी नहीं, क्योंकि जब आप डेस्परेट होते हो तो आप एक लैक फीलिंग को यूनिवर्स में सेंड करते हो और आपको पता है कि आप जो कुछ भी सेंड कर रहे हो वही चीज़ आपके पास वापस आती है। और साथ में हमें कुछ टीचिंग्स दिए जाते हैं, यूनिवर्स हमें कुछ सिखाना चाहता है। अगर आप अपने उस, उस टीचिंग्स को नहीं सीखते हो तो आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट होती है और वो प्रॉब्लम बार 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 आपके सामने आती है। अगर आप अपने लेसन को प्यार से सीख लोगे और लाइफ के साथ फ्लो में जाओगे जिस डायरेक्शन में जा रही है, तो फिर आप रेजिस्टेंस क्रिएट नहीं करोगे और आपकी लाइफ बहुत स्मूथली चलेगी और मैनिफेस्टेशन भी बहुत ही आसानी से होगा। अब इसके लिए मैं आपको एग्जाम्पल भी दूंगी, जैसे कि आप एक बहती नदी में जब बह रहे हो तो जब नदी के साथ बहते हो तो कितनी आसानी से आप बह सकते हो, लेकिन अगर आप उल्टा चलो तो आपको उतनी ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स होंगी। सेम चीज़ यहाँ पे भी होती है, आपको कुछ सिखाया जाता है लेकिन आप उसे सीखना ही नहीं चाहते हो। आप कहते हो नहीं, मुझे मेरी जो डिज़ायर्ड विश है वो चाहिए, वो चाहिए। अब आपके अंदर इच्छा आई है तो उससे कुछ जुड़े टीचिंग्स भी हैं, वो भी आपको लेने होंगे। अब वो कैसे लेने हैं ताकि आप जल्दी से उस लेसन को ले पाओ और अपने उस विश तक पहुंच पाओ, इसका भी ट्रिक जो है मैं आपको बताती हूँ कैसे आपको अपने विश तक पहुंचना है।
तो अगर आपके दिमाग में आता है कि क्या है मेरा लेसन, क्या है इस प्रोसेस में, मान लो आप जॉब मैनिफेस्ट कर रहे हो, आपको नहीं मिल रही है जॉब, तो अगर आपको सिखाया जा रहा है कुछ तो आप कहोगे वहाँ पे कि मैं प्यार से और पेशेंस के साथ अपने सारे लेसन्स सीख लेता हूँ या लेती हूँ। आपको ये चीज़ बोलनी है। जब आप इसे बोलना स्टार्ट करते हो और ये एक बार आपके सबकॉन्शियस माइंड में फीड हुई तो यही आपकी लाइफ में रिफ्लेक्ट होगी, यही चीज़ आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट होगी, तो आप लेसन जल्दी सीखोगे और वो चीज़ जल्दी मैनिफेस्ट होगी। ये हमेशा याद रखना, हर चीज़ से जुड़ा कोई ना कोई लेसन ज़रूर होता है, चाहे वो आपको पता हो या फिर ना हो। आखिर आपके एक्सपीरियंस क्यों आते हैं? आप बोलते हो ना कि मैंने ये एक्सपीरियंस किया, मैंने ये चीज़ सीखी है, ये मेरा एक्सपीरियंस है, तो उस एक्सपीरियंस को आपको सीखना होता है। आप दो तरीके से सीख सकते हो, एक तो रो के सीख सकते हो, एक तो खुश होके सीख सकते हो प्यार से। तो मैं हमेशा अपने लिए चुनती हूँ कि मुझे खुशी से और प्यार से सीखना है, और ये अफर्मेशन मैं अपने लिए यूज़ करती हूँ कि मैं अपने लाइफ के सारे लेसन्स बहुत ही प्यार से और पेशेंस के साथ सीखती हूँ। तो आप भी यूज़ करो और फिर देखो कि नई नई चीज़ें भी आप सीखोगे और वो सारी चीज़ें आपके सामने आएंगी, वो सारी चीज़ें आपकी नॉलेज आपकी इतनी बढ़ेगी कि आप भी कहोगे कि मैं कहाँ छोटी चिंदी चीज़ों के पीछे पागल थी, ये इतनी बड़ी नॉलेज है जिससे कि मेरी लाइफ और अच्छी हो सकती है। इस तरीके से चेंजेस आते हैं। तो आज से इस चीज़ को फॉलो करना। और ये जो बड़ा सरप्राइज था आपके लिए सेकंड वाला, जो लास्ट में मैंने कहा था, वो मैं आपको बता देती हूँ। आपको पता है कि मेरा सेकंड चैनल है universal truth बुक, तो उस पर मैंने कहा था लाइव सेशन लेने का, लेकिन अभी तक वहाँ पे कंप्लीट सब्सक्राइबर्स नहीं हुए हैं, तो वहाँ पे लाइव का ऑप्शन नहीं आया है। तो मैं वहाँ पे क्या करने वाली हूँ कि जो आपके क्वेश्चंस होंगे, जैसे ये अब वीडियो है, इसके नीचे आप अपने डाउट्स पूछ सकते हो और जो टॉप सिक्स कमेंट्स होंगे, यानी कि जिन टॉप सिक्स कमेंट्स पे ज़्यादा लाइक्स होंगे उनका मैं स्क्रीनशॉट लूँगी, वीडियो में अटैच करूँगी और उसका प्रॉपर सोल्यूशन बताऊंगी उस क्वेश्चन का। इस तरीके से हर किसी के क्वेश्चन का आंसर भी मिल पाएगा और आप लोग नई चीज़ें सीख सकते हो। तो अब आप यहाँ कमेंट करोगे और अपने सारे डाउट्स को क्लियर करोगे। अब सारी सिचुएशंस, सारे सॉल्यूशंस आपके हाथ में है, आपके पास हैं, टीचिंग्स भी आपके पास है। अगर अब भी आप अपनी लाइफ नहीं बदलते हो, आप नहीं बदलना चाहते हो और सिर्फ एक चीज़ के पीछे भागते हो तो ये आपकी गलती होगी। अगर आप चेंज होना चाहते हो तो आपको फॉलो करनी होंगी चीज़ों को और अब अपने डाउट्स जो है आसानी से पूछ सकते हो। साथ में मैं हर दिन एट पी एम पे लाइव आती हूँ अपने मेन यूट्यूब चैनल पे, यानी इसी चैनल पे मैं लाइव भी रहती हूँ। वहाँ भी आप मुझसे कनेक्ट होके नई नई चीज़ों को सीख सकते हो। हर दिन हम एक नए टॉपिक के ऊपर डिस्कस करते हैं, डाउट्स क्लियर कर और एंजॉय करते हैं। तो आप जुड़े रहिए, एंजॉय कीजिए, साथ में हम चीज़ों को सीखेंगे, मस्ती करेंगे और अपनी लाइफ को आसान बनाएंगे। यकीन करिए लाइफ बहुत ही आसान है, बहुत ही अच्छी है। एक बार अगर आप फ्लो के साथ बहना सीख जाते हैं तो लाइफ बहुत ही खूबसूरत हो जाती है। तो रेजिस्ट करना बंद करें, लाइफ को एंजॉय करना शुरू करें, क्योंकि हम सब के पास एक लिमिटेड टाइम होता है, किसी एक चीज़ के पीछे हमें नहीं भागना चाहिए। तो आज के लिए इस वीडियो को मैं इतना ही रखूंगी। Thank you so much for watching. God bless you all and I love you all.